हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Ramneer classes में। Workbook english class 10 की हम सॉल्व कर रहे थे। वर्कशीट नंबर 37 तक हमने हल कर लिया है। आज इस वीडियो में आप देखेंगे वर्कशीट नंबर 38 का सोल्यूशन। वर्कशीट नंबर 38 है Direct indirect narration से। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। क्वेश्चन नंबर 1 है, fill in the blanks to change the following dialogue into indirect speech of narration. A है Rashmi, did you learn the new word. अब ए का हमें नीचे लिखना है, ये डायरेक्ट, डायरेक्ट वो स्पीच थी, हमें इसको इनडायरेक्टली चेंज करना है। तो आपको ध्यान से देखिए, यहाँ पर ये ए है, इसका यहाँ लिखेंगे Rashmi asked Manav if he had learned the new word, इस तरह लिखेंगे आप। फिर बी है Manav I have learn the new word properly. Manav कह रहा है I have learn the new word properly. अब बी में लिखना है Manav replied her that he had learn the new word properly. समझ में आ रहा होगा आपको। फिर सी है रश्मि कह रही है what have you learn today, आज तुमने क्या लर्न किया। फिर ये रश्मि मतलब पूछ रही है, Rashmi asked him what he had learn today, ये इनडायरेक्ट है। डायरेक्ट में मानव कह रहा है I have learn a poem, यहाँ पर डी लिखेंगे Manav told her that he had learn a poem, N T करना है। ई में रश्मि कह रही है can you recite the poem. फिर लास्ट में रश्मि कह रही है Rashmi asked him if he could recite the poem, if he could recite the poem. अब देखिए दूसरा है change the sentence into indirect, sorry direct speech of narration. अब ये इनडायरेक्ट का दिया हुआ है, हमें डायरेक्ट में बदलना है। ए है he said that he had already left, इसका डायरेक्ट स्पीच होगा ही सेड, कोमा लगाना है, फिर इन्वर्टेड में I had already left. B है Jinisha said that she had already completed her homework. Answer है Jinisha said I have already complete my homework. C है Sunny said that he was going to call the teacher. Sunny said I am going to call the teacher. तो ये पेज नंबर 51 पे हमने वर्कशीट नंबर 38 कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे वर्कशीट नंबर 39 का सोल्यूशन। चैनल पे बने रहिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, जिससे नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। धन्यवाद।